आइडियल एज फॉर ब्रीडिंग होता है टू ईयर्स से लेके six seven eight years maximum. एक फीमेल डॉग अपने लाइफ टाइम में four five times maximum breed होना चाहिए। बिहेवियरल पॉइंट ऑफ व्यू से पपीज़ का लिटर साइज आइडियली फाइव होना चाहिए। हाय दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक पपी को घर पे लाने से पहले, उसे खरीदने से पहले आपको किन किन चीज़ों का ध्यान देना है ताकि आपका लाया हुआ puppy healthy, stable and high quality का हो। इसके लिए हम डिस्कस करेंगे कुछ टॉपिक्स जैसे ब्रीडर को कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछना है, ये कैसे डिसाइड करे कि आपका ब्रीडर राइट है या रॉन्ग है, पपी के पेरेंट्स से मिलना क्यों ज़रूरी है और मिलने के बाद उनमें क्या-क्या चीज़ें चेक करना है ताकि उनसे आया हुआ पपी हेल्दी और आपके लिए राइट हो। और भी ऐसे बहुत से क्वेश्चंस जो आपका पपी बाइंग प्रोसेस या पपी लाने का प्रोसेस इजी कर दे और आप ऐसी कोई गलती ना करें जिससे आपका आने वाला ten to fifteen years problem से भरा हो। मेरा नाम है भास्कर चौहान और आपका स्वागत है इस channel dog training with PetGuru में। एक ब्रीडर को कॉल करते वक्त, उसे क्वेश्चंस पूछते वक्त, उसे जानते वक्त आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को पूछना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहला क्वेश्चन जो आप अपने ब्रीडर से पूछोगे वो है कि उसे dog breeding में कितने साल का एक्सपीरियंस है। दूसरा क्वेश्चन आप पूछोगे कि जो ब्रीड आपको पसंद है, जो ब्रीड आप लेने वाले हैं, उस ब्रीड में आपके ब्रीडर को कितने साल का एक्सपीरियंस है। तीसरा क्वेश्चन आप ये पूछेंगे कि आपके पसंदीदा ब्रीड के अलावा उसके पास और कौन-कौन से ब्रीड्स अवेलेबल हैं। चौथा क्वेश्चन आप पूछोगे कि साल के कितने महीने उसके पास पपीज़ अवेलेबल होते हैं। पांचवा क्वेश्चन आप पूछेंगे कि पपीज़ को कितने महीनों बाद, कितने दिन बाद आपका ब्रीडर मॉम से अलग करता है और कितने दिन में, कितने महीनों में वो पपीज़ को देने के लिए, सेल करने के लिए तैयार है। अब हम देखेंगे कि कैसे ये सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है सही पपी चूज करने के लिए। जब हम ब्रीडर की बात करते हैं तो ब्रीडर का मतलब एक लाइसेंस्ड ब्रीडर। प्लीज़ पपी कोई पेट शॉप या पपी शॉप से ना खरीदे। अगर हो सके तो आप किसी शेल्टर में जाके पपी को अडॉप्ट करें या फिर किसी एक एथिकल लाइसेंस ब्रीडर के पास ही पपी को खरीदे। पेट शॉप और पपी शॉप्स में मैं आपको इसलिए पपीज़ लेने नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि वहाँ पर पपीज़ को मम्मी से अलग रखा जाता है, जो कि आपका और आपके पपी का बहुत बड़ा लॉस है। सिमिलरली एक अनएथिकल ब्रीडर या फिर एक अनलाइसेंस ब्रीडर से भी पपी आपको नहीं लेना चाहिए क्योंकि वहाँ पे आपको माल प्रैक्टिसेस और गलत तरीके के ब्रीडिंग का एग्जाम्पल देखने मिल सकता है, जो अगेन आपके लिए बहुत बड़ा लॉस है। एक्सपीरियंस से आता है नॉलेज, नॉलेज से आता है perfection and quality. Dog breeding एक सिंपल काम नहीं है, इसके लिए चाहिए बहुत सारे एफर्ट्स, मेहनत, डेडिकेशन, स्किल एंड नॉलेज।
एक healthy and high quality puppy के लिए right mom and right dad का चॉइस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद इन्हें कितने साल बाद ब्रीड करना है, साल में कितनी बार ब्रीड करना है। आइडियल एज फॉर ब्रीडिंग होता है टू ईयर से लेके six seven eight years maximum. कुछ कुछ ब्रीड जैसे ग्रेट डेन, इनका लाइफ स्पैन काफ़ी छोटा होता है और इसीलिए वैसे ब्रीड के लिए जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो चेंज हो सकता है। तो आपको ये देखना है जो पपीज़ आप लेने जा रहे हो उसकी मॉम का एज क्या है जब उसने पपीज़ को पैदा किया है। अगर आपको लगता है कि ये एज आइडियल एज के रेंज में नहीं आता है तो प्लीज़ वहाँ से पपी ना ले, क्योंकि वो मॉम के लिए भी खतरा है और आपके पप के लिए भी। इनका ख्याल कैसे रखते हैं, इन सब का नॉलेज एंड एक्सपीरियंस बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक उसी तरीके से जैसे ह्यूमंस में एक प्रेग्नेंट मॉम का ठीक तरीके से ध्यान दिया जाता है ताकि उसका बच्चा हेल्दी हो, उसी तरीके से आपके पपी के भी मॉम का ठीक तरीके से ख्याल करना बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि आने वाले पपीज़ हेल्दी एंड स्टेबल हो। जितना कम गलतियां करेंगे, जितना ध्यान पपी के मॉम का रखा जाएगा, उतना ही अच्छा क्वालिटी का पपी आपको ब्रीडर के पास से मिलेगा। और ये सब एक अच्छा और रेप्यूटेड ब्रीडर ही कर सकता है। तो आपको इसीलिए एक अच्छे एक्सपीरियंस और रेप्यूटेड ब्रीडर के पास से ही पपी लेना है। ये ज़रूरी नहीं है कि अगर आपका ब्रीडर एक पर्टिकुलर ब्रीड में अच्छा है और उसे बहुत साल का एक्सपीरियंस है तो वो और बाकी ब्रीड में भी उतना ही अच्छा होगा। एग्जाम्पल के तौर पर आप ये सोचिए कि अगर एक ब्रीडर को गोल्डन रिट्रीवर में 30 साल का एक्सपीरियंस है और उसे इस ब्रीड में महारत हासिल है, तो ये ज़रूरी नहीं है कि वो रॉटवाइलर्स के लिए भी उतना ही अच्छा ब्रीडर होगा, क्योंकि हर एक ब्रीड बहुत स्पेशल है, उनके अपने अपने ब्रीड कैरेक्टरिस्टिक्स एंड ट्रेट्स होते हैं और अपने अपने वीकनेसेस और स्ट्रेंथ्स होते हैं। इसे समझना बहुत इंपॉर्टेंट है और इनकी बारीकियों को ध्यान देना बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसीलिए अगर आप कोई ब्रीड ले रहे हैं जैसे लैब्राडोर, तो आपके ब्रीडर को लैब्राडोर के बारे में सालों का एक्सपीरियंस होना चाहिए, उसे इस ब्रीड के बारे में नॉलेज होना चाहिए और उसका रेपुटेशन अच्छा होना चाहिए। अच्छे ब्रीडर्स एक, दो या मैक्सिमम तीन टाइप के ब्रीड का ब्रीडिंग करेगा। अगर आप जिसके पास से पपीज़ खरीद रहे हैं वो मल्टीपल ब्रीड सेल करने के लिए तैयार है, तो याद रखिए वो एक ब्रीडर नहीं है, वो शायद एक एजेंट हो सकता है, मिडिल मैन हो सकता है जो किसी और के पास से पपीज़ लेके आपके पास दे रहा है और इससे आपको ट्रांसपेरेंसी नहीं मिलेगा और आपका कभी भी डायरेक्ट कांटेक्ट ब्रीडर के साथ नहीं होगा। और बेहतर यही होगा कि आप पपी डायरेक्टली ब्रीडर के साथ ले, ताकि आगे उस पपी के बारे में जो भी क्वेश्चन है आप डायरेक्टली ब्रीडर के पास से पूछ पाए। अगर आपके ब्रीडर के पास साल के 12 महीने पपीज़ अवेलेबल है तो इसका मतलब ये हो सकता है कि आपका ब्रीडर एक मॉम को मल्टीपल टाइम्स साल में ब्रीड कर रहा है। इसका मतलब ये भी हो सकता है कि आपके ब्रीडर के पास बहुत से डॉग है, बहुत से डॉग मतलब कम ख्याल, और कम ख्याल मतलब लो क्वालिटी पपीज़। इसका मतलब ये भी हो सकता है कि शायद आपका ब्रीडर किसी और से डॉग को लेकर आपके पास दे रहा है। इसका मतलब ये है कि आप रियल ब्रीडर से डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं है। तो इसलिए आपको ये ध्यान देना है कि आपकी ब्रीडर के पास साल के साल डॉग्स अवेलेबल है कि वो साल के किसी पर्टिकुलर टाइम में ही ब्रीड करता है, क्योंकि जितना कम वो ब्रीड करेगा, जितना राइट टाइम पे वो ब्रीड करेगा, उतना ही अच्छे क्वालिटी का पपीज़ वो आपको दे सकता है। एक puppy को अपने शुरुआत के दो महीने मॉम के साथ बिताना बहुत ज़रूरी है। इन शुरुआत के दो महीने में आपका puppy अपने मॉम, अपने एल्डर्स, अपने भाई बहनों से बहुत से इंपॉर्टेंट चीज़ें सीख के आता है। इसके बारे में हमने एक वीडियो बनाया है, आप इसका लिंक यहाँ पर या फिर डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। और अगर आपका ब्रीडर अपने पपीज़ को 60 डेज़ के पहले अलग कर देता है तो आप वहाँ से पपीज़ नहीं लेंगे और आपको कोई ऐसे ब्रीडर का चॉइस करना है जो कम से कम पपीज़ को मॉम के साथ 60 डेज़ तो रहने देता ही हो। इसके बाद आप अपने ब्रीडर से पूछोगे कि मॉम एंड डैड का ब्लड लाइन कौन सा है और क्या उन्होंने उसका हेल्थ स्क्रीनिंग टेस्ट किया है या नहीं। हर एक ब्रीड के अपने जेनेटिक कंडीशंस होते हैं। इसका मतलब ये है कि अगर कोई पर्टिकुलर मॉम या डैड में कोई जेनेटिक कंडीशन है तो वो उन्हें अपने बच्चों में ट्रांसफ़र कर सकते हैं और उसी तरीके से बच्चे अपने बच्चों में और उनके बच्चे अपने बच्चों में ये कंडीशन को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये है कि आपको ये देखना है कि मॉम, डैड और उनके फोर फादर्स हेल्दी है या नहीं, क्योंकि अगर आपके puppy में इनमें से कोई भी जेनेटिक कंडीशन है तो ये लाइफ लॉन्ग रहने वाला है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका आने वाला puppy हेल्दी हो तो ये सारे जेनेटिक कंडीशन से फ्री हो और इसीलिए इंपॉर्टेंट है कि आपके ब्रीडर ने सारी हेल्थ स्क्रीनिंग टेस्ट कर लिए हो। एक अच्छा ब्रीडर ये सारी चीज़ों का ख्याल रखता है और वो ये ध्यान देता है कि वो हेल्दी एंड स्टेबल डॉग्स को ही ब्रीड करे। आइडियली टू मंथ्स के एज तक puppy का डिवर्मिंग हो जाना चाहिए और at least puppy DP vaccination तो हो ही जाना चाहिए। तो जब आप मॉम के मेडिकल रिकॉर्ड्स को चेक कर रहे हो तो आपको ये भी चेक करना है कि puppy का वैक्सीनेशन एंड डिवर्मिंग हो गया है या नहीं। अगर नहीं हुआ है तो अगेन सोचने वाली बात है। अगर एक ब्रीडर किसी ऐसे puppy को सेल करता है जिसमें जेनेटिक कंडीशन है तो उसका रेपुटेशन बहुत हद तक ख़राब हो सकता है। इसका मतलब ये है कि हर एक अच्छा ब्रीडर हमेशा ये चेक करेगा कि मॉम एंड डैड का ब्लड लाइन अच्छा हो और उसका हेल्थ स्क्रीनिंग टेस्ट परफेक्ट हो। अगर इन सारे क्वेश्चंस का आपको एक पॉजिटिव आंसर मिला है तो आप करेंगे मॉम, डैड और ब्रीडर के फैसिलिटी को विजिट करने का प्लान। लेकिन विजिट करने से पहले आप ब्रीडर को रिक्वेस्ट करेंगे, आप रिक्वेस्ट करोगे ब्रीडर को puppy के मॉम को खाना खिलाने के लिए। उसके बाद आप ब्रीडर को पूछोगे खाना खाते वक्त puppy के मॉम। आपको अपने ब्रीडर को बेसिक हैंडलिंग और ग्रूमिंग करने को बोलना है। अगर डॉग किसी भी तरीके का हेजिटेशन दिखाता है तो उसका मतलब उसे टच सेंसिटिविटी हो सकती है।